दोस्तों आज मैं लेके आऊं आपके लिए एक्सेल के अंदर SPARKLINE MIS कैसे करते हैं। यस, आपने बराबर सुना, एक्सेल SPARKLINE MIS. ये वीडियो आप जरूर देखना और इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you very much.
चलिए दोस्तों, आज हम सीखने वाले एक्सेल के अंदर SPARKLINE MIS कैसे करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे डेटा ऑलरेडी बनाया है, ओके। तो अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, SPARKLINE शो करना है, ओके। जैसे हम मैंने serial number, name of salesman, product, एक जनवरी से लेके फिफ्टीन जन तक मैंने डेटा बना है। अब मुझे पूरे पंद्रह दिन का यहाँ पे SPARKLINE शो करना है एंड कॉलम शो करना है, बराबर है। तो चलिए देखते हैं कैसे। सबसे पहले क्या करना है, click the sparkline. SPARKLINE पे क्लिक करने के बाद आपको इंसर्ट में जाना है। इंसर्ट के बाद यहाँ पे आपको लाइन SPARKLINE दिखाई दिया, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ध्यान से देखो कहाँ जाना है, it is a sparkline. Click करने के बाद यहाँ पे डेटा रेंज बोला है। डेटा रेंज मतलब आपको एक जनवरी से लेके फिफ्टीन जन तक सिलेक्ट करना है और यहाँ से ओके करो। जैसे आपने ओके किया, आपका SPARKLINE आ चुका है, बराबर है। अब आपको क्या करना है, ये कॉर्नर से मैं जूम करके दिखाता हूँ। अगर व्हाइट प्लस आता है तो आपका सिलेक्शन होगा, बट आप यहाँ पे ब्लैक प्लस आया, ब्लैक प्लस मतलब ड्रैग, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से ड्रैग करना है। जैसे आप ड्रैग करोगे आपका SPARKLINE शो हो जाएगा। बट अगर आप इस SPARKLINE में देखोगे, ये SPARKLINE एक ही दिशा में, मतलब एक ही लाइन में शो हुआ है, राइट। मुझे कैसे ऊपर नीचे चाहिए तो आप कैसे करोगे, देखो अब यहाँ पे जो मैंने डेटा बना है वो कैसे, मतलब स्मॉल से लेके लार्ज तक मेरा डेटा है, ओके। अभी यहाँ पे आप देखोगे, अभी आप यहाँ पे देखोगे तो 25 मेरा सेल हुआ है एक जन में और डायरेक्ट 15 जन में 39 बोला है, बराबर है। तो मतलब 25, 26, 27 ऐसे बढ़ते जा रहे हैं, राइट ना। तो मुझे थोड़ा ऊपर नीचे चाहिए, तो मान लो यहाँ पे मैंने टाइप किया 500, ठीक है, और थोड़ा सा आगे गया, टाइप किया 200। देखो बीच में आपका जो SPARKLINE है वो क्या हुआ, थोड़ा ऊपर नीचे आया, ओके। अब सेकंड, सेकंड में भी आपको क्या करना है, यहाँ पे लाइक 200, फिर यहाँ पे 450, ऐसा बीच बीच में लाइक 60, कुछ इस तरह, ओके। ऐसा आपको फोर्थ फिफ्थ मान लो 400, 1000, 5000, ये देखो आप बस बीच बीच में अमाउंट चेंज करो, यहाँ पे आपका जो लाइन है वो भी चेंज होगा। अभी लास्ट वाला मान लो मैंने 100, 500, 600, आठ सौ, देखो आया कि नहीं लाइन। अब इस कॉलम को एक से लेके पाँच तक जो भी आपका रो है उनको सिलेक्ट करो, right click row height type करो ट्वेंटी, एंटर। देखो आपका स्पार्कलाइन आया ऐसा। अब मुझे कॉलम करना है। अब ये तो मैंने स्पार्कलाइन किया, अब मुझे कॉलम में कन्वर्ट करना है। तो आपको क्या करना है, सिलेक्ट द कॉलम, इंसर्ट में click the column, click the column, यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे, जैसे मैंने बताया अभी एक जान से लेके फिफ्टीन जान तक सिलेक्ट करना है और आपको यहाँ से ओके करना है और यहाँ से ड्रैग करो तो आपका कॉलम में कन्वर्ट हो जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा सा साइज बढ़ा सकते हो तो आपको अच्छे से प्रॉपरली दिखाई देगा। ये देखो मैं स्पार्कलाइन भी करता हूँ, देखो स्पार्कलाइन भी किया इस तरह, सिंपल। ओके, तो ये हुआ आपका स्पार्कलाइन इन कॉलम। अब मुझे इनमें ना मार्क कलर करना है। मार्क कलर मतलब थोड़ा हाईलाइट करना है। जैसे मैं कॉलम को सिलेक्ट करता हूँ, कॉलम को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हाई पॉइंट दिखाई दिया, मैं जूम करके दिखाता हूँ, it is a high point. Okay, आपको जो भी कलर चाहिए, मोस्ट ऑफ द मैं अभी रेड दूंगा, देखो दिखाई दिया। तो क्या हुआ, इट इज अ जो भी हाईएस्ट पॉइंट है उनको रेड आया। अभी आपको रेड नहीं देना, आप ग्रीन दे दो। ओके, अगर आपको लोएस्ट पॉइंट को रेड देना है तो आप it is a low point को रेड दे सकते हो। अभी आपको रेड यहाँ पे दिख नहीं रहना, आपको यहाँ पे लो दिख नहीं रहना, मैं जूम करके दिखाता हूँ, सी दिखा दिया, रेड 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 वैसे। अब स्पार्कलाइन पे देखते हैं, हाई पॉइंट में हम लोग वापस ग्रीन देंगे और लो पॉइंट को रेड। देखो ध्यान से, हाई पॉइंट को उन्होंने ग्रीन दिया है, अब अगर आप अच्छे से देखोगे, और जो लो पॉइंट है उनको उन्होंने रेड पॉइंट दिया है। ओके, तो ये आपको ऑफिस में बहुत यूज होगा। Okay, sparkline in M S. Okay, so ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना। So thank you very much.